प्रेरितों द्वारा मंदिर में एक लंगड़े मनुष्य की अद्भुत चंगाई। प्रेरितों के काम तीन और चार अध्याय में हम पढ़ेंगे कि उनमें प्रभु यीशु के नाम के महत्व पर जोर दिया गया है। नाम का अर्थ मात्र यीशु की पहचान से नहीं है, बल्कि उसके साथ जुड़े हुए अधिकार, प्रतिष्ठा और सामर्थ्य भी है जो परमेश्वर की ओर से दिए गए हैं। जब कोई कहता है कि आप मेरा नाम ले लीजिए, तो आपको पता होता है कि उसके नाम के माध्यम से आपका वो काम हो जाएगा, मतलब उसके नाम में पावर है। जैसे किसी देश में प्रधानमंत्री के नाम से अगर कोई आदेश दिया जाता है तो वो सबको मानना होता है, क्योंकि उस नाम में पावर होती है। इसीलिए आगे के अध्यायों में जहां भी यीशु के नाम से कुछ कहा या किया गया है तो उसमें पावर है, और वो भी अलौकिक यानी दिव्य, डिवाइन पावर। प्रभु यीशु के नाम के पीछे संपूर्ण अधिकार है, क्योंकि वह परमेश्वर का पुत्र है, जैसा मत्ती अट्ठाईस अट्ठारह में लिखा है। क्योंकि उसका नाम सब नामों में श्रेष्ठ है, जैसा फिलिप्पियों के दो नौ से ग्यारह में लिखा है। वह हमारी आराधना और हमारी आज्ञाकारिता के योग्य है। आरंभिक मसीह इस बात की विशेष चिंता किया करते थे कि यीशु मसीह के नाम की महिमा की जाए। आज के मसीहियों को भी इस बात की चिंता होनी चाहिए कि उनके जीवन से, उनके हर कार्य से यीशु मसीह की महिमा हो। तो कैसे होगा ये? जब हम अपने जीवन को वचन में ढाल लेंगे और वचन के आधार पर अपने जीवन के हर फैसले लेंगे। जब हम इस खंड को पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि पतरस यहाँ यहूदियों को संबोधित कर रहा है, जैसा प्रेरितों के तीन बारह में लिखा है, और उन्हें भविष्यद्वक्ताओं और वाचा की संतान कह रहा है, प्रेरितों के तीन पच्चीस में। आगे की आयतों में उसने यहूदी पिताओं और भविष्यद्वक्ताओं का भी उल्लेख किया। फिर पतरस ने पुनर्स्थापना के समय का भी जिक्र किया, प्रेरितों के तीन इक्कीस में, जो यहूदियों से संबंधित है और उनके मसीहा के एक हजार साल के राज्य को संदर्भित करता है। कहने का मतलब है कि संदेश अभी भी पहले यहूदियों के पास ही जा रहा था, जिसको पतरस ने यहूदी शब्दों में ही प्रस्तुत किया ताकि यहूदी उसे तुरंत समझ जाएं। नए यहूदी मसीही अभी भी मंदिर और प्रार्थना के पारंपरिक घंटों से जुड़े हुए थे, जैसा भजन संहिता पचपन सत्रह, दानियल छह दस और प्रेरितों के दस तीस में लिखा है। ध्यान रखें कि प्रेरितों की पुस्तक में यहूदियों और अन्य जातियों की एक देह, वन बॉडी, अर्थात एक मिली-जुली कलीसिया बनने की प्रक्रिया को एक क्रमिक संक्रमण के रूप में वर्णन किया गया है। मतलब ये एकदम से नहीं हुआ था कि यहूदी और अन्य जाति मिलकर एक कलीसिया में आ गए थे, बल्कि ज़्यादातर यहूदी मसीहियों को ये समझने में कई साल लग गए कि परमेश्वर के कार्यक्रम में जो चर्च का प्रोग्राम है उसमें अन्य जातियों का भी स्थान है।
इसमें कई साल लग गए उनको समझने में और उनमें यह समझ बिना संघर्ष के नहीं आई थी। मतलब बहुत संघर्ष के बाद उनको ये बात समझ में आई थी। प्रेरितों के काम तीन एक। पतरस और यूहन्ना तीसरे पहर प्रार्थना के समय मंदिर में जा रहे थे। पतरस और यूहन्ना अक्सर बाइबल में एक साथ पाए जाते हैं। वे मछली पकड़ने के व्यवसाय में भी भागीदार थे, लूका पाँच दस। उन्होंने एक साथ यीशु के लिए अंतिम फसह का तैयारी भी की थी, लूका बाईस आठ। वे यीशु की मृत्यु के पहले रविवार की सुबह कब्र पर एक साथ भागे थे, यूहन्ना बीस तीन से चार। और वे एक साथ सामरियों की सेवा करते थे, जो यीशु मसीह पर विश्वास करते थे, प्रेरितों के आठ चौदह में। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। यह वीडियो हमारे अगस्त के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है तो जिनके पैकेज में भी अगस्त का महीना शामिल है, उनको यह वीडियो उनके माई अकाउंट में अगस्त के videos में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए।